जय हिंद, जय Bharat and welcome to DEF Talks. This is Aadi Achint. जो मैं आपको बताने जा रहा हूं, अगर शी जिनपिंग सुनेगा तो अपनी कुर्सी से नीचे गिर जाएगा, क्योंकि भारत ने ये प्लान करा है कि 18 से 30 जगहों का नाम चेंज करके कहां पर Tibet में रिलीज करने की बात चल रही है। ये बड़ा एक जबरदस्त स्टेप रहेगा क्योंकि Bharat has been behind in this so called cartographic warfare, जो आपको पता ही है कि चीन करता है। अब ये नाम वाम करता रहता है चेंज, और इसने 3 बारी अरुणाचल प्रदेश के नाम चेंज करे। एक बारी दो हज़ार सत्रह में 10-12 नाम करे थे, 2021 में कोई 18 नाम करे थे, और दो हज़ार चौबीस, तेईस चौबीस के अंदर उसने दोबारा से एक मैप रिलीज करा था और आ, नाम चेंज करे थे। ये चीज हमको देखनी है। चीन का जो मैप रिलीज हुआ था, बाय the way वो गलत था, ज्योग्राफिकली गलत था, उनकी रिवर्स, उनके ये सब कुछ टेढ़ा मेढ़ा था, बट that's China, quality चीज तो कुछ बनाते नहीं है वो, that is a different story. So ये एक बड़ा स्टेप रहेगा कि भारत Tibet में कोई 18 से 30 के बीच में नाम चेंज करके रिलीज करेगा, अपना मैप निकालेगा कि साहब ये है हमारी तरफ से Tibet की जो जगह है उनका ये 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 नाम है। ये एक बड़ा स्टेप रहेगा। जैसे मैं बोल रहा हूँ कि भाई चाइना एक फ्रंट फुट खेलता है with regards to this information warfare, काफी हद तक वो एक प्रेशर बना के रखता है, वो काफी ये चीजें करने की कोशिश करता है। और लेकिन आजकल क्या है ना, उसकी उसके ये प्रेशर टैक्टिक्स का इम्पैक्ट इतना नहीं है, क्योंकि हमको भी एज भारतीय हमको भी समझ में आ गया कि चाइना ये सिर्फ हूल देता रहता है, करने की दम कुछ है नहीं उसके पास। नाउ इसके बाद 2-3 चीजें हुई थी, आपको याद होगा पिछली बारी जब चाइना ने मैप निकाला था और चाइना ने ये चीजें दिखाई थी, उसके बाद मैंने एक मैप निकाला था, तो मैं आपको वो दिखा देता हूँ। ये वो मैप था जहां पर मैंने चाइना के कुछ नाम बदले थे और हमारा भारत का नक्शा भी बदला था। पाकिस्तान को तोड़-फोड़ करा था हमने, लेकिन चीन के कुछ जगहों के नाम हमने चेंज करे थे और Tibet को एक फ्री कंट्री के हिसाब से हमने दिखाया था। नाउ एक्चुअली में स्पीकिंग अगर आप देखें चीन का जो असली मैप है, मैं आपको दिखाता हूं, उसके अंदर भारत और चीन का कोई बॉर्डर है ही नहीं। ठीक है, हमारा बॉर्डर तो Tibet के साथ है, ईस्ट तुर्किस्तान के साथ है जो इस टाइम पे ऑक्यूपाइड है, और कहीं पे भी भारत और चाइना का बॉर्डर कहीं आसपास आता तक नहीं है। कहीं ना कहीं ये रियलाइजेशन हमारी एस्टेब्लिशमेंट के अंदर आनी चाहिए कि भैया this is going to be the biggest factor कि आप चाइना को अगर आपको पुश बैक करना है in this cartographic warfare, start addressing China with these kind of maps. And बीच में ये जो डॉटेड लाइन बनाते हैं ना, जैसे चाइना हमारे मैप्स में बनाता है, डॉटेड डॉटेड लाइन बना देता है, तो हम भी इन्हीं की मैप्स के बीच में ये डॉटेड लाइन बना के ये चीजें रिप्रेजेंट करनी शुरू करें। This should be the next step in terms of you know in terms of किस ये ये चीज कहाँ जाएगी। देखिए, ये आपको एक चीज समझना चाहिए कि जो चाइना और भारत के रिलेशंस हैं obviously they are tensed up. अब पिछले पाँच छह दिन की चाइना और भारत के अगर आप चीजें देखिए, जब मोदी साहब का इलेक्शन हुआ पाँच जून को, उसके बाद जब रिजल्ट्स विजल्ट्स आए पाँच जून को, उन्होंने उनकी मिनिस्ट्री ऑफ Foreign Affairs की तरफ से कॉन्ग्रेचुलेटरी मैसेज एक प्राइम मिनिस्टर मोदी की तरफ आया। भारत ने कुछ इसके अंदर रिस्पॉन्ड नहीं करा। As a matter of fact response हमारी एमईए के स्पोक्स पर्सन ने कल शाम को करा। So that is very interesting. उसके बाद ताइवान के प्रेसिडेंट का एक मैसेज आया था भारत को, इमीडिएटली पाँच छह घंटे के अंदर मोदी जी ने खुद रिस्पॉन्स करा। उसके ऊपर चाइना में आग लग गई भाई, वहाँ पर तो ऑलरेडी वहाँ पर रोना धोना ये चोना सब कुछ शुरू हो गया था। उसने बोल दिया कि भाई how dare India, you can not do this, it is one China policy, ये वो सब कुछ उसने रोना धोना शुरू कर दिया। You have signed an agreement, भैया आप अपने एग्रीमेंट विश्वास नहीं करते तो हम क्यों करें। So that he started crying. उसके बाद यहाँ पर चाइना का जो एम्बेसडर है भारत के अंदर, वो रोना शुरू हो गया कि यार रोड पे चाइनीज कार नहीं दिखती, ओनली कोरियन कार है, अमेरिकन कार है, ये वो टूटा टूटा उसका शुरू हो गया। ताइवान चाइना के बीच में किट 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 शुरू हो गई बीच में because of this particular thing. Congratulations Xi Jinping से कुछ नहीं आया है, obviously there is nothing that is come. Pakistan भी इस टाइम तक कुछ बोला नहीं है, मेरे ख्याल से आज वो तेरे किंग सेरेमनी के बाद एक ट्वीट ट्वीट कुछ आ जाएगा तो आ जाएगा, लेकिन पाकिस्तान के शहबाज शरीफ भी चाइना में है तो वहाँ पर भी उसकी भी फटी हुई है यार, क्या बोलूं, what do I say. You know one of the things that you need to understand, Global Times के अंदर धनाधन गोबर टाइम्स, सॉरी <clears throat> my apologies, गोबर टाइम्स के अंदर एक काफी हद तक ये चीजें बार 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 चली जा रही हैं। शहबाज शरीफ चाइना गया हुआ है, जो मैंने आपको बताया, वहाँ पर जो इनका मिनिस्ट्री ऑफ जो एक जॉइंट स्टेटमेंट आया उसके अंदर एक ये पॉइंट है 27 नाम का, 27 नंबर का, उसके अंदर लिखा हुआ है, both sides underscored the importance of maintaining peace and stability in South Asia and need to the resolution of all outstanding disputes and their opposition to any unilateral action. ठीक है जी। Pakistani side briefed the Chinese side on latest developments in the situation in Jammu and Kashmir. The Chinese side reiterated that Jammu and Kashmir dispute is left over from history and should be properly and peacefully resolved according to the UN Charter, relevant UN Security Council resolutions and bilateral agreement. China इसमें बीच में अभी तक घुसने की उसने कोशिश करी नहीं है, लेकिन it has been trying to create a little hedge. थोड़े टाइम पहले हमको ये भी पता चला था कि भाई चाइनीज वहाँ पर पीओके और you know Pakistani positions के अंदर वहाँ पर थोड़ी सी कंस्ट्रक्शन वंस्ट्रक्शन, थोड़ी सी अपनी कम्युनिकेशन लाइंस, ये सब चीजें कुछ करने की कोशिश कर रहा है ताकि पाकिस्तान के ऊपर अगर हमारी तरफ से कुछ जबड़ा आए तो वो थोड़ा सा बच जाए। तो ये चीजें इंटरेक्शंस, ये ये चीजें बैक एंड पे चल रही हैं। This is called the grey zone part of warfare. China and Bharat की एक तरह से वॉर चल रही है, लेकिन this is in the grey zone at the moment. Nobody wants to go ahead and take that step which will actually declare a war. तो कभी आप कुछ करते हो, फिलीपींस के जाके कुछ करते हो, ताइवान के साथ आप कुछ करते हो, ये स्टेप लेके Tibet के अंदर मेरा सवाल है कि are we reopening the Tibetan question? क्योंकि टिबेटन क्वेश्चन अपने आप में इतना इंटरेस्टिंग है कि अगर आप दलाई लामा से पूछें कि साहब आपको चाहिए क्या चाइना से, वो बोलेंगे हमको इंडिपेंडेंस नहीं चाहिए, हमको ऑटोनॉमी चाहिए with in the Chinese system.
क्योंकि उनको पता है वो लड़ नहीं सकते, तो वो उस तरह से एक एक मॉडरेट सा लाइन लेते हैं and he wants to showcase that मैं लड़ना नहीं चाहता, मैं ये नहीं करना चाहता, मैं वो नहीं करना चाहता। अब प्रीटी मच कई लोग इसको बोलेंगे पैसिफिस्ट अप्रोच, कई लोग अपना इंटरप्रिटेशन खुद करेंगे, it's a different this thing. Dalai Lama और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की इंटरेक्शंस ओपनली नहीं होती थी। पिछले दो तीन साल में आपने ये भी देखा है कि मोदी साहब उनको बर्थडे पे विश करता है, वो उनको बर्थडे पे विश करते हैं। दलाई लामा ने इस बार ट्वीट फिर से करा है कि on congratulating the Indian prime minister. Bharat ने दो तीन चीजें और करी थी, तो बुद्धिस्ट ऑफ ताइवान को लाके ताइवान दलाई लामा के साथ मीटिंग कराई थी थोड़े टाइम पहले। दलाई लामा को ट्रैवल करना था श्रीलंका, श्रीलंका के ऊपर जो प्रेशर डाला चाइना ने वो कैंसिल हो गया। लेकिन इस बार अभी दलाई लामा जा रहे हैं यूएसए, वहां पर कवर स्टोरी है, इलाज के लिए जा रहे हैं। अब कौन सा ऐसे बीमारी है जो भारत में नहीं ठीक हो सकती और यूएस का मेडिकल सिस्टम चाहिए उनको, but the actual that is a cover story, क्योंकि वहां पर जा रहे हैं, उनकी काफी सारी मीटिंग्स हैं और ये सब वो वहां पर कर रहे हैं। So there is obviously a Tibet का एक प्रेशर पॉइंट का गेम बनाने की you know कोशिश की जा रही है and it is a very very interesting thing. देखिए, as far as the border is concerned, एक जगह है which is called the central sector, जो उत्तराखंड हिमाचल प्रदेश वाला वो जो रीजन है, वहां पर चाइना का जब से ये स्टैंड ऑफ शुरू हुआ है कुछ इतना एक्शन वहां पर हुआ नहीं है। नॉर्थ में हुआ है, ईस्ट में हुआ है, जहां पर दोनों जगह पे उनकी पिटाई विटाई करके वापस भेजा था। ईस्ट का तो बड़ा जबरदस्त वीडियो है, तीन चार सौ लोगों को पचास साठ लोगों ने मार मूर के वापस भेज दिया था। सेंट्रल सेक्टर पे थोड़ा सा कुछ दिख रहा था, उसी हिसाब में आर्मी ने अपने आप को रीडिप्लॉय कराया और एक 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 सेंट्रल सेक्टर के लिए एक सेपरेट कोर डिजाइन किया है, जो वहां पर ही उसी एरिया को प्रोटेक्ट करेगा, मैनेज करेगा और लड़ेगा उस जगह के अंदर। तो वहां पर अभी दो फाइटिंग ब्रिगेड्स ऑलरेडी डिप्लॉय हो रखी हैं। तो इंडियन आर्मी ने भी अपने आप को रिपोजिशन करा है, क्योंकि सेंट्रल सेक्टर के बारे में काफी लोगों ने who are who, who, who look at these ground movements has actually mentioned. कई लोग भारत में ना बड़े ब्लाइंडली बोलते हैं, यार Tibet विबेट छोड़ो, ताइवान को रिकॉग्नाइज करो। यार ताइवान को रिकॉग्नाइज करने के लिए देखिए आपको थोड़ी ताइवान की हिस्ट्री पता होनी चाहिए। <clears throat> And sadly people in India don't know the history of Taiwan. ठीक है, ये ताइवान को नहीं, इट्स अ फेलो डेमोक्रेसी। देखिए डेमोक्रेसी शेमोक्रेसी तो अभी आई है वहां पर, अगर आप उनकी नाइंटीज़ की हिस्ट्री देखें, it was nothing worse than what what it is in China. ठीक है, it was pretty much the same. Plus Republic of Taiwan के जो ऑफिशियल मैप्स हैं उसके अंदर जो भारत की टेरिटरीज हैं वो आज भी क्लेम करता है। As a matter of fact Tibet को वो वो भी क्लेम करता है, अरुणाचल प्रदेश को वो भी क्लेम करता है, अक्साई चीन को वो भी क्लेम करता है। तो जब तक ताइवान अपनी मैप नहीं चेंज करता, अपना एक क्लेम लाइन नहीं चेंज करता, तब तक भारत क्यों रिकॉग्नाइज करे? It is a self destructing purpose. और ऐसे लोग जिन्होंने कभी कोई चीज इसके बारे में पढ़ी नहीं है, they make such statements. It is an idiotic, absolute idiotic statement. And I मैंने ये चीजें पढ़ी हैं कई जगहों में, कई बड़े सो कॉल्ड कमेंटेटर्स आके ये चीजें बोल जाते हैं।
Just to criticize they say stuff without realizing history क्या है। Play the Tibet card, my friend, that is the better bit to be. Declare the, the factor कि ये जो जो भी बॉर्डर है, जो भी so called Bharat China border है, is not a Bharat China border, it is a Bharat Tibet border. That is, these are the steps that you need to take on जो rename the places in Tibet in cartography. This is very important. These are the steps that you need to take to create step by step by step pressure and not go support a country that is actually wanting the same amount of land जिसके अगेंस्ट में तुम बात कर रहे हो। थोड़ी सी we have to use a little bit little bit of a game in this particular thing. इसी हिसाब में मैं अपना मैप दोबारा दिखाना चाहूंगा जो हमने बनाया था, जहां पर the real map of China मैंने आपको दिखाया था। These are the real map of China without the names. Actually let me just show you जो नाम के साथ मैंने करा है ताकि थोड़ा बर्न अच्छा रहे। उत्तरपुर, विदेशपुर, चरणपुर, मकरपुर, हरे कृष्णापुर एंड शिवाजी नगर, मैंने इनके नाम बताए थे। Beijing is Uttarpur, Videshpur is Wuhan, क्योंकि जो भी वहां पर बनता है वो विदेश जाता है, जैसे corona virus pandemic. Chongqing is Charanpur, Makarpur is Macau, Hare Krishnapur is Hong Kong and Shivaji Nagar is Shanghai. तो अगर नाम वो चेंज कर सकते हैं, भारत तो, तो खैर Tibet के अंदर कर रहा है, तो मैं तो China के अंदर ही जाके उनके नाम चेंज कर सकता हूँ। We need to start playing this game much better. Cartographic warfare is a very interesting part of warfare and I am glad the government of India is starting to look at it, क्योंकि मेरे तो हाथ टेढ़े हो गए हैं ये मैप वैप बना बना के। I will keep doing this effort, but I think it needs to become a more organized effort, जहां पर आप पाकिस्तान का भी मैप रिलीज करिए, आप China का भी मैप रिलीज करिए एज you see it. इसी बात में I think this will be a welcome step and देखेंगे China किस तरफ से रोता है, कहां से कहां से चीखें निकलती है और अगला स्टेप क्या रहेगा। इसी बात में प्लीज ये वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा चैनल को अगर आपने नहीं करा, and most importantly share them with your friends and family ताकि DEF Talks कम्युनिटी बढ़ती रहे। एंड ऑफ कोर्स यस, आप लोग इस चैनल की तरफ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं यूजिंग द क्यूआर कोड या फिर PayPal जो नीचे डिस्क्रिप्शन में है फॉर डायरेक्ट कॉन्ट्रीब्यूशंस, या फिर सुपर स्टिकर्स, सुपर चैट्स और मेंबर्स बन के भी। आज दोपहर में मिलेंगे for a short but a very very important episode with Mister Kanwal Sibal, the former foreign secretary of Bharat, जो हमको बताएंगे मोदी 3.0 का क्या गेम रहेगा। एंड then ऑफ कोर्स रात को मैं आपके साथ कवर करूंगा जी ओथ टेकिंग सेरेमनी एंड उसके पीछे Geopolitics क्या है, एज वेल एज भारत की अपकमिंग Geopolitics अगले चार दिन में किस जगह पे पहुंचेगी। We will catch that at night. जय हिंद, जय भारत।